दोस्तों, अगर आप एक ग्राफिक डिज़ाइनर बनने की सोच रहे हैं या फिर आप ग्राफिक डिज़ाइनर बनने में इंटरेस्टेड हैं तो आपको कर्व फाइल के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपनी Corel Draw में किसी भी फाइल को कर्व में कन्वर्ट कर सकते हैं और किसी को भी भेज सकते हैं ताकि वो आपके डिज़ाइन की कॉपी नहीं कर पाएगा और ना ही आपके फॉन्ट को समझ पाएगा कि आपने उसके अंदर कौन-कौन से फॉन्ट का इस्तेमाल किया है। इन सभी चीज़ों के बारे में जानने के लिए आप हमारी वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक स्लिप पैड का डिज़ाइन बनाया हुआ है जिसके माध्यम से हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से अपनी फाइल को कर्व कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं श्री कृष्ण मूर्ति स्थापना पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें कोई भी फॉन्ट शो नहीं हो रहा है क्योंकि इस वाले फॉन्ट को हमने यहाँ पर कर्व किया हुआ है। जैसे आप इस पर डबल टैप मारेंगे इसमें चेंजेस करने के लिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इसे एक शेप तरीके से समझ रहा है और अगर आप इसमें चेंजेस करने की कोशिश करेंगे तो आपका फॉन्ट यहाँ से आप देख सकते हैं बिगड़ जाएगा। इसके अलावा इसके बगल में ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ये जो टेक्स्ट है इसमें हम आसानी से चेंजेस कर पाएंगे क्योंकि इसके अंदर हमने कोई भी कर्व का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे फॉन्ट का नाम हमें दिखाई दे रहा है। तो इन दोनों में आपको समझ में आ गया होगा कि कर्व करने का आखिर बेनिफिट क्या होता है। कर्व करने से आप अपने फॉन्ट के अंदर किसी भी तरीके का कोई चेंजेस नहीं कर सकते। अब हम जानते हैं कि हम अपनी फाइल को कर्व कर कैसे सकते हैं। तो कर्व करने के लिए आपको सिंपली अपनी फाइल पे क्लिक करना है, यानी जिस टेक्स्ट को आप कर्व में कन्वर्ट करना चाहते हैं उस टेक्स्ट को आपको सेलेक्ट कर लेना है और आपको केवल अपने कीबोर्ड से एक शॉर्टकट की प्रेस करनी है कंट्रोल प्लस क्यू। जैसे आप कंट्रोल क्यू प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका ये जो टेक्स्ट है ये भी कर्व हो चुका है। आप इस पर जैसे ही डबल टैप मारेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कर्व हो चुका है। इसके नीचे वाला टेक्स्ट अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसका फॉन्ट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से आप अपने सभी टेक्स्ट को एक एक करके यहाँ से कर्व कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप सभी टेक्स्ट को एक एक करके यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो भी आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। मैं इसका आपको एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि आप किस तरीके से सभी टेक्स्ट को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं और आसानी से इसे कर्व में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको आ जाना है एडिट मेन्यू पर और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है सेलेक्ट ऑल का और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा टेक्स्ट का। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके केवल टेक्स्ट जितने भी हैं वो सभी टेक्स्ट एक साथ सेलेक्ट हो चुके हैं। मैं आपको एक बार इसे मूव करके भी दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं हमने सभी टेक्स्ट को यहाँ पर एक साथ सेलेक्ट कर लिया है और उसके बाद आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल क्यू का इस्तेमाल कर दीजिए। कंट्रोल क्यू करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ पर जितना भी टेक्स्ट था वो यहाँ से कर्व में कन्वर्ट हो चुका है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप कर्व फाइल यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं और इसे आसानी से आप किसी को भी सेंड कर सकते हैं ताकि वो आपके डिजाइन की या फिर आपके टेक्स्ट की कॉपी नहीं कर पाएगा, ना ही आपके फॉन्ट को जान पाएगा कि आपने अपने डिजाइन में कौन से फॉन्ट का यहाँ पर इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप अपने डिजाइन को कर्व फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।